गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, आज मैं आप लोगों को व्याकरण का नया चैप्टर है क्रिया, इसको आप लोगों को समझाने जा रही हूँ। क्रिया, इसको आप लोगों ने फिफ्थ में भी पढ़ा है, क्रिया मीन्स वर्ब, ठीक है ना? तो अब इसमें देखिए, नीचे सेंटेंस दिए हुए हैं आपको, मोहन पढ़ रहा है, वर्षा हो रही है, माताजी खाना बना रही हैं। ऊपर लिखे वाक्यों को ध्यान से पढ़ने पर आपको ज्ञात होता है कि इन वाक्यों में पढ़ रहा है, हो रही है, बना रही है आदि पदों से किसी न किसी कार्य के होने या कार्य के करने का बोध हो रहा है। बोध होना मीन्स ज्ञान होना, पता चलना। यानी ये जो ब्लू लिखे हुए हैं वर्ड, उनमें से पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो काम हो रहा है। फर्स्ट में पता चल रहा है पढ़ाई हो रही है, सेकंड में बारिश हो रही है, थर्ड में माताजी खाना बना रही हैं, ठीक है ना। तो जिन काम शब्दों से हमें किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है, हमें ज्ञात होता है, वो शब्द जो है वो क्रिया कहलाते हैं। अब आपको मैं इसकी परिभाषा बता रही हूँ। वाक्य के जिस शब्द से हमें क्रिया किसी कार्य के करने या होने का बोध हो, बोध अभी बताया था मैंने, पता चले, उसे क्रिया कहते हैं। यानी सेंटेंस बिना क्रिया के कभी भी कंप्लीट नहीं होता है। तो वाक्य में वही शब्द जिनसे हमें ये पता चले कि कोई काम होता है, कोई काम चल रहा है, होने वाला है या हो रहा है, वो क्रिया कहलाता है, ठीक है। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु मैंने आपको संस्कृत में भी बताई हुई है, है ना, जैसे पढ़, लिख, खा, सो, उठ, बैठ आदि। धातु में ना जोड़ने पर क्रिया का सामान्य रूप बनता है। ये ना क्या है? ये ना प्रत्यय है। यानी किसी भी धातु में ना प्रत्यय लगा देने से फिर उसका सामान्य रूप बन जाता है। जैसे पढ़ में ना लगा दिया तो पढ़ना, लिखना, खाना, सोना, उठना, बैठना, जागना, भाग से भागना, दौड़ से दौड़ना, इस तरह से मेन जो शब्द होता है, मुख्य शब्द धातु यानी मूल वर्ड जो है, उसमें जब ना प्रत्यय लग जाता है तो क्रिया सामान्य रूप से क्रिया बन जाती है, वो शब्द समझ आता है। अब है क्रिया के भेद। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। सभी आप लोग जानते हैं, है ना, कि कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं, अकर्मक और सकर्मक। नाम से ही हमें क्लियर हो रहा है कि फर्स्ट है अकर्मक क्रिया। जिस क्रिया के व्यापार का फल कर्म पर नहीं कर्ता पर पड़ता है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी वाक्य में जो कार्य हो रहा है उस कार्य का फल केवल कर्ता पर ही पड़े, कर्ता मीन्स करने वाले व्यक्ति पर पड़े, कर्म पर नहीं पड़े, तो वो अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। जैसे लड़की हंस रही है, मोर नाचता है। अब लड़की हंस रही है तो हंसने का जो फल है वो किस पर पड़ रहा है? केवल लड़की के ऊपर। कर्म इसमें कुछ भी नहीं है। मोर नाचता है, नाच रहा है तो वो किसके ऊपर फल, इसका फल हो रहा है? केवल मोर के ऊपर, है ना? यहाँ और कोई कर्म दिखता नहीं है, इसीलिए ये अकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं, ठीक है? ऊपर लिखित वाक्यों में लड़की मोर करता है, दोनों है ना कर्ता? तो क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, इसलिए ये अकर्मक क्रियाएँ हैं, इनमें कोई कर्म नहीं है, ठीक है? अब आप लोगों को समझ आया कि अकर्मक और सकर्मक में क्या फ़र्क है? यानी अकर्मक क्रिया में जो सेंटेंस में जो करता है, वाक्य में जो करता है, उसके द्वारा किए जाने वाले काम का फल केवल उसी पर पड़े, किसी और पर न पड़े, तो वो अकर्मक क्रियाएँ होती हैं। हंसना, रोना, सोना, जागना, उठना, बैठना, भागना, दौड़ना, तैरना, नहाना आदि क्रियाएँ प्रायः अकर्मक होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि इसका जो फल है वो सिर्फ और सिर्फ कर्ता पर ही पड़ता है, जब तक कि उसमें कोई कर्म ना जुड़ा हो। अब है सेकंड नंबर, सकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं के व्यापार का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी सकर्मक क्रिया में कर्म जो है उस पर असर पड़ना चाहिए, तभी वो सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे अध्यापिका पुस्तक पढ़ा रही हैं, अब सिर्फ होता अध्यापिका पढ़ा रही हैं तो ये कौन सा हो जाता? अकर्मक। लेकिन अध्यापिका क्या पढ़ा रही हैं? पुस्तक पढ़ा रही हैं, तो पुस्तक कर्म क्या है उनका? कर्म है पुस्तक, ठीक है ना? तो इसीलिए ये अब कौन सी क्रिया बन गई? ये सकर्मक बन गई। शेखर कार चलाता है, क्या चला रहा है वो? कार। उसका कर्म क्या कर रहा है? कार को चलाना, इसीलिए ये सकर्मक हो गया, ठीक है। विशेष यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है। अब देखो, सबसे पहले ऊपर लिखित वाक्यों में पढ़ रही है, चलाता है, सकर्मक क्रियाएं हैं, पुस्तक और कार कर्म है, जैसा कि मैंने भी आपको बताया। तो इसमें विशेष ध्यान देने बात क्या वाली बात क्या है? सकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्रिया के साथ क्या या किसको शब्द लगाकर प्रश्न करना चाहिए। यानी जो वाक्य है अगर हमें उसमें इजी वे में पता करना है तो उसमें क्या शब्द, मेन शब्द है, क्या लगा लो, किसको लगा लो, तो उनसे आंसर मिलना चाहिए। यानी क्वेश्चन करो, जैसे अध्यापिका पढ़ा रही हैं तो क्वेश्चन क्या होगा? अध्यापिका क्या पढ़ा रही हैं? तो आंसर क्या निकलेगा? अध्यापिका पुस्तक पढ़ा रही हैं, ठीक है। फिर शेखर चलाता है, तो यहाँ पर कुछ अब क्वेश्चन जब करेंगे तो क्या आ जाएगा? शेखर क्या चलाता है? आंसर क्या निकलेगा? शेखर कार चलाता है। यानी क्या और किसको, ये शब्द जो जब जोड़ने पर आंसर निकले तो समझो वो सकर्मक क्रिया है। ये और भी इजी वे है इसको जानने का, ठीक है। अध्यापिका, जैसा कि अभी मैंने बताया, पुस्तक और कार, ये हो गया। सकर्मक क्रिया के दो, सकर्मक क्रिया भी किसी, कितनी प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, एक कर्मक और द्विकर्मक। नाम से ही पता चल रहा है, एक कर्मक माने जिसमें एक कर्म है और द्विकर्मक माने जिसमें दो कर्म हैं, दो काम दिखाई दे। अब सबसे पहले एक कर्मक क्रिया, जिस क्रिया में एक ही कर्म होता है उसे एक कर्मक कहते हैं। जैसे माताजी खाना खिलाती हैं, है ना। अब माताजी क्या कर रही हैं? खाना खिला रही हैं, तो इसमें एक ही कर्म सीधे सीधे नजर आ रहा है, इसमें दूसरा कोई कर्म नहीं है। माँ मीना पत्र लिखती है, अब इसमें एक कर्म है, क्या है? पत्र लिखना, तो लिख रही है कर्म एक ही हो रहा है तो एक कर्मक आ गया। इन वाक्यों में खाना और पत्र कर्म है, अतः यहाँ एक कर्मक क्रिया है। अब सेकंड नंबर है ख नंबर द्विकर्मक क्रिया। जिस, जिस क्रिया में दो कर्म होते हैं उसे द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी जिस सेंटेंस में दो क्रियाएं होती हुई हमें दिखाई दें वे द्विकर्मक क्रिया वाले वाक्य कहलाते हैं। जैसे माताजी बच्चे को खाना खिलाती हैं। अब इसमें कितने कर्म हुए? दो हुए ना, एक तो बच्चा है और दूसरा खाना है, ठीक है ना। सिर्फ माना पहले खाना था तो एक कर्म था, लेकिन अब बच्चे को खाना खिलाना हो गया तो कितने हो गए? दो कर्म हो गए। बच्चे को खाना खिला रही है। मीना पिताजी को पत्र लिखती है, यहाँ पर भी दो कर्म हैं, एक तो पत्र लिख रही है लेकिन किसको लिख रही है? अपने पिताजी को लिख रही है, तो यहाँ पर दो कर्म जुड़ गए, इसलिए ये द्विकर्मक वाले वाक्य होते हैं। पहले वाक्य में बच्चे और खाना तथा दूसरे वाक्य में पिताजी और पत्र, दो दो कर्म हैं, अतः यहाँ क्रिया द्विकर्मक है, ठीक है। अभी आपको समझ आया होगा, यानी जिस वाक्य में सिर्फ एक क्रिया, जिस वाक्य में सिर्फ एक कर्म दिखाई दे वो एक कर्मक, और जिस वाक्य में दो दो कर्म हो वहाँ पर द्विकर्मक क्रिया होती है। अब आपको क्रिया अच्छे से समझ आ गई, यानी सकर्मक और अकर्मक दोनों ही क्रियाएं समझ आई। सकर्मक के दोनों भेद भी एक कर्मक और द्विकर्मक मैंने समझाए, आप लोगों को अच्छे से समझ आए होंगे।